हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर 28 करेंगे, जो कि class 8 की है और सब्जेक्ट है साइंस। ये वर्कशीट 2 नवंबर 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की worksheet. Light type of reflection. Pinky's mother brought a new steel plate from the market. Pinky noticed that her face was clearly visible in the new plate. Pinky की मदर मार्केट गई और एक न्यू स्टील की प्लेट देखी मार्केट में लेकर आए। तब पिंकी ने नोटिस किया कि उसने जब अपना फेस न्यू प्लेट में देखा तो वो एकदम विजिबल था। She immediately went to the kitchen and started seeing the face in the old plate. The face was clear visible in the new plate, but in the old plate was is blur. देखो क्या कहा जा रहा है कि जब इसके बाद जब उसने देखा कि उसका न्यू प्लेट में फेस जो एकदम क्लियर विजिबल है, एकदम बहुत अच्छे से नज़र आ रहा है, तो वो इमीडिएटली अपने किचन में गई और एक ओल्ड प्लेट को लेकर आई और उसमें अपना फेस देखा। जब उसमें अपने फेस देखा तो उसने देखा कि न्यू प्लेट में तो एकदम विजिबल था, लेकिन जो ओल्ड प्लेट है उसमें वो ब्लर सा नज़र आ रहा है। The next day in the school she asked her teacher that why her face appear blur in the old plate. The teacher said let do let's do with the different surface, look at the reflection in different surface. वो अपने स्कूल में गई और उसने अपने टीचर से पूछा कि न्यू प्लेट में तो एकदम फेस जो क्लियर विजिबल था, बट जब ओल्ड प्लेट थी तो वहाँ पे ब्लर क्यों नज़र आ रहा था। तो जो आज की वर्कशीट है बेटा हमारी रिफ्लेक्शन से ही रिलेटेड है, इसका आंसर हमें आज की वर्कशीट में मिलेगा। तो आइए करते हैं आज की वर्कशीट। देखिए पहले हम यहाँ पे एक टेबल दिया गया है, देखिए यहाँ पे क्या लिखा गया, let us do activity to know type of reflection. Observe your image in the given surface in the table and complete the table. यहाँ पे टेबल दी गई है एक, इसे कंप्लीट करना है। इसमें डिफरेंट सरफेस दी गई है और हमारी जो इमेज है वो कैसे बनती है यहाँ पर वो हमें करना है। तो आइए देखते हैं बेटा। फर्स्ट है न्यू स्टील प्लेट। स्टील की न्यू प्लेट में आपका जो इमेज है वो क्लियर होती है, ब्लर होती है या नॉट विजिबल होती है। तो हम यहाँ पे लिख देंगे कि न्यू प्लेट में क्या है, एकदम क्लियर है। नेक्स्ट है वुडन टेबल। वुडन टेबल पे क्या होगा बेटा, वुडन टेबल पर नॉट विजिबल। वुडन प्लेट पर हमको क्या नहीं दिखेगी, वुडन टेबल पर हमको हमारी जो इमेज है वो नहीं दिखेगी, तो हम लिख देंगे नॉट विजिबल। नेक्स्ट है मिरर। मिरर में क्या होगी बेटा, मिरर तो आप रोज देखते हैं, तो मिरर में क्या हो जाएगी, clear. Bucket filled with water, water के साथ आपको कैसे दिखाई देगी जब आप अपनी इमेज देख रहे हैं, तो इसके अंदर बेटा क्लियर होगी। वाटर में आपकी इमेज कैसी होगी, क्लियर होगी, या इसको हल्का सा ब्लर जैसा वो वाटर होगा उस पर डिपेंड करता है, तो ये ब्लर भी हो सकती है और क्लियर भी हो सकती है। वॉल में आपको अपनी पिक्चर जो है, जो इमेज है वो नहीं दिखाई देगी, तो हम लिख देंगे नॉट, हम लिख देंगे नॉट विजिबल। ठीक है। नेक्स्ट देखिए shiny tiles, tiles shiny tiles में कैसे दिखेगी आपको, क्योंकि टाइल्स है ना बेटा, तो आपको कैसे दिखेगी, उसके अंदर ब्लर दिखेगी। उसके अंदर आपको अपनी पिक्चर कैसे दिखेगी, जो इमेज है वो कैसे दिखेगी, ब्लर दिखेगी। तो इस तरह से आपको ये टेबल अपनी नोटबुक में करना है और इसमें इमेज जो है आपको किस तरह से दिखी है ये देखना है। तो आज की वर्कशीट में हम देखेंगे कि हमें पिक्चर कभी क्लियर दिख रही है, विजिबल है एकदम, कभी क्या है नॉट विजिबल है, कभी ब्लर है, ऐसा क्यों होता है? तो ये होता है रिफ्लेक्शन का, इसका रीज़न क्या है? रिफ्लेक्शन। तो आइए देखते हैं रिफ्लेक्शन आर टू टाइप। हमने पिछली वर्कशीट में बेटा रिफ्लेक्शन के बारे में पढ़ा था कि क्या होता है कि जब भी सन, जब भी लाइट आती है, लाइट किसी भी सरफेस पर या हम कहेंगे कि मिरर पर या सरफेस पर गिरती है तो क्या होती है, इस लाइट को हमने क्या कहा था? इंसिडेंस ऑफ लाइट। हमने क्या कहा था? इंसिडेंट रे। और ये क्या करती है, जब भी किसी सरफेस पे टकरा कर क्या करती है, बाउंस बैक करती है ना, और क्या अपोजिट डायरेक्शन में जाती है। जैसे यहाँ से आई है ना तो वापस उसी मीडियम में जाती है, उसी डायरेक्शन में जाती है। तो इसे हम क्या कहते हैं? रिफ्लेक्शन रे। इसको क्या कहा जाता है? रिफ्लेक्शन रे। तो ये सारा क्या था, पिछली वर्कशीट में हमने देखा था लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन की लाइट एक तरफ से इंसिडेंट रे आएगी एंड वो क्या होगी, टकरा कर वापस जाएगी, इसे हमने क्या कहा था? रिफ्लेक्शन रे। तो ये हमारा था रिफ्लेक्शन। तो आज इसी से रिलेटेड हमारी वर्कशीट है, हम समझते हैं reflection are of two type. Reflection की टाइप देखते हैं। तो फर्स्ट है regular reflection. When all the parallel ray fall on the smooth surface are reflect back parallel to each other are known the regular reflection. देखो क्या कहा जा रहा है कि ये कोई सरफेस है, स्मूथ सरफेस है, यहाँ पे क्या हुई है, सन रेज आ रही है, यहाँ पे लाइट आ रही है, हम ये कहेंगे यहाँ पे क्या हो रही है, लाइट आ रही है। और सारी जो लाइट्स है ये देखिए यहाँ पे इंसिडेंट्स रे हैं जो, ये क्या होती है, यहाँ से टकराने के बाद पैरेलल आ रही हैं और टकराने के बाद भी क्या होती है, पैरेलल ही मूव कर जाती हैं। जो रिफ्लेक्ट होती है वो भी कैसी होती है, पैरेलल ही होती हैं। जब इस तरह का हम देखेंगे, इस तरह का रिफ्लेक्शन होता है, इसमें जो इमेज बनती है वो बहुत क्लियर बनती है। ऐसे रिफ्लेक्शन में जब क्या हो रहा है कि जो इंसिडेंट रे आ रही है वो एज it is, जो रिफ्लेक्शन रे एज it is क्या हो रही है, उसी तरह मूव कर जाती है। जैसे कि ये पैरेलल आई है तो उसी के पैरेलल जो सारी रिफ्लेक्शन रे है वो भी एक दूसरे के क्या होती है, पैरेलल हो जाती हैं। तो इस रे को हम क्या कहते हैं, इस रिफ्लेक्शन को हम क्या कहते हैं, रेगुलर रिफ्लेक्शन। अब हमें रीड करते हैं, when all the parallel ray fall on the smooth surface, जब ऑल पैरेलल जो, जो इंसिडेंट्स रे है सरफेस पर गिरती है तो क्या होती है, वो रिफ्लेक्शन के बाद भी सारी की सारी क्या हो जाती है, पैरेलल ही रहती है। देखो पैरेलल सारी रेज यहाँ पे गिरी है, फॉल ऑन हुई है, और पैरेलल ही रिफ्लेक्शन के बाद भी क्या होती है, सब पैरेलल ही रहती है। तो ऐसी जो रिफ्लेक्शन है उसे हम रेगुलर रिफ्लेक्शन कहते हैं। When all the parallel ray fall on the smooth surface are reflect back parallel on each other to know as a reflection. Regular reflection. The new steel plate has regular reflect so the face appears clear. तो न्यू जो सरफेस थी, स्टील की प्लेट थी, उसमें क्या होता है, जो ये एरिया, ये जो सरफेस है ये कैसी है, स्मूथ है, जिसकी वजह से यहाँ पे क्या होता है, रेगुलर रिफ्लेक्शन होता है। इसलिए जो फेस अपीयरेंस थी, जो फेस दिखाई दे रहा था वो एकदम क्लियर दिखाई दे रहा था। अब हम देखते हैं इरेगुलर या diffusion reflection. When all the parallel ray reflect from a rough or irregular surface are not parallel to each other, the reflection is non-diffusion or irregular reflection. देखो क्या कहा जा रहा है कि जब कोई एरिया जहाँ पे जो लाइट है वो गिर रही है, वो जो स्मूथ एरिया नहीं है, क्या है वो स्मूथ सरफेस नहीं है। जैसे कि यहाँ पे देखो ये इस तरह सा कोई सरफेस है, जब यहाँ से आने वाली जो किरण है, जितनी भी इंसिडेंट्स रे है वो तो क्या है, एक दूसरे के पैरेलल है, लेकिन क्योंकि ये एरिया क्या जो यहाँ पे सरफेस कहेंगे हम, जो सरफेस क्या है स्मूथ नहीं है, उसकी वजह से जो रिफ्लेक्टिव रे होंगी वो क्या होंगी, एक दूसरे के एक दूसरे से क्या होंगी, पैरेलल नहीं होंगी, जिसकी वजह से क्या होगा, जो इमेज बनेगी वो क्लियर इमेज नहीं बन पाएगी। मेरी बात समझ रहे हैं बेटा? जब इंसिडेंस रे और पैरेलल रे दोनों क्या होते हैं, इंसिडेंस रे भी पैरेलल हो और जो रिफ्लेक्टेड रे हो वो भी क्या हो, पैरेलल हो, तब इमेज एकदम क्लियर बनती है। लेकिन जब इंसिडेंस रे तो यहाँ पे आपको एकदम पैरेलल दिखाई दे रही है, लेकिन क्योंकि यहाँ पे सरफेस जो है वो क्या है, स्मूथ नहीं है, वो क्या है देखो थोड़ा ऊपर नीचे, उसकी वजह से जो रिफ्लेक्टेड होती है ये, तो उस रिफ्लेक्शन में की वजह से ये क्या हो जाती है, एक दूसरे की टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है। यहाँ पे देखो हमें थोड़ी टेढ़ी मेढ़ी दिखाई दे रही है, जिसकी वजह से जो इमेज है वो क्लियर नहीं बन पाती है। हम एक बार फिर रीड करते हैं। When all the parallel ray reflect from a rough or regular surface are not parallel to each other, the reflection is known as diffusion or irregular reflection. तो ऐसे रिफ्लेक्शन को हम क्या कहते हैं? ऐसे रिफ्लेक्शन को हम कहते हैं डिफ्यूजन और irregular reflection. The old steel plate has diffusion and irregular reflection. Old plate में कैसा होता है? डिफ्यूजन और इरेगुलर रिफ्लेक्शन होता है। अभी हमने पढ़ा था ना कि ओल्ड प्लेट में पिक्चर क्लियर नहीं थी, क्यों? जो इमेज थी वो क्लियर नहीं थी, क्यों? क्योंकि ओल्ड प्लेट में कैसा होता है, डिफ्यूजन और इरेगुलर रिफ्लेक्शन होता है। The rule of reflection are successfully followed in diffusion और इरेगुलर रिफ्लेक्शन। इरेगुलर रिफ्लेक्शन में भी क्या होता है, जो रेगुलर रूल्स ऑफ रिफ्लेक्शन है, हमने क्या कहा था, इस तरह से लाइट आएगी और इस तरह से जाएगी, ये क्या था, रूल ऑफ रिफ्लेक्शन था, तो पूरी तरह से फॉलो होता है। बट क्योंकि उसकी जो सरफेस है वो क्या है, इक्वल नहीं है, सरफेस क्या है, स्मूथ नहीं है, उसकी वजह से जैसे कि लाइट आती है तो वो थोड़ी सी बाउंस या टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है। The rule of the reflection are successfully follow in diffusion और irregular reflection. The ray are not parallel due to the irregularity irregularity in the reflecting. Reflecting यहाँ पे जो सरफेस है वो क्या है, रेगुलर नहीं है, रफ सरफेस है, इसकी वजह से क्या होता है, जो पैरेलल रे जानी है वो क्या हो जाती है, थोड़ी टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है। Surface surface diffusion in all subject like cardboard, this is the why the face is not clear visible, इसीलिए जो फेस था ओल्ड प्लेट में वो क्लियर नहीं था। नेक्स्ट देखते हैं क्या दिया गया बेटा, डायग्राम भी बहुत क्लियर दिया गया है आपकी पिक्चर में, यहाँ पे वर्कशीट में। आइए देखते हैं। Do we see all object due to the reflected light? Nearly everything you see around in seen due to the reflected light. Moon for example receive light from the sun and reflected it. Moon क्या करता है, सन से लाइट लेता है एंड उसको रिफ्लेक्ट करता है। That's why how we see the moon. The object which shine in the light of other object are called luminous object. क्या कहते हैं हम उनको, ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, देखो इल्यूमिनेटेड ऑब्जेक्ट कहते हैं। There are other object which give their own light, such light as sun, fire, flame, candle and electric lamp. They, their light fall on our eyes, that is how we see them. The object which emit their own light are known luminous object. ठीक है, इल्यूमिनस ऑब्जेक्ट हो जाएगा। इल्यूमिनेटेड ऑब्जेक्ट कौन से हो जाएंगे, जो क्या करते हैं, दूसरों से लाइट लेते हैं। That object which shine the light of the other object, other object, object से जो लाइट लेते हैं उसे इल्यूमिनेट ऑब्जेक्ट कह देंगे। और ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट कौन से हो जाएंगे, जो खुद लाइट, जिसकी खुद की लाइट होती है। That object which emit their own light are known luminous object.
अब हम करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर। बहुत ही ईजी है बेटा क्वेश्चन आंसर भी इसके। Question number 1, what is the diffusion reflection. देखिए कहाँ पे बहुत अच्छे से दिया ही गया है बेटा, यहाँ से लेके यहाँ तक आपका क्वेश्चन दिया गया है। When all the parallel ray reflected from the rough और irregular surface are not parallel to each other, the reflection is known as a diffusion और इरेगुलर रिफ्लेक्शन। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए, why your image is not clear when we see our face in the old plate. क्यों ओल्ड प्लेट में क्या होता है बेटा, अभी हमने पढ़ा था the old steel plate has diffusion और इरेगुलर रिफ्लेक्शन। ओल्ड प्लेट में क्या होता है, डिफ्यूजन और इरेगुलर, uh, रिफ्लेक्शन होता है, जिसकी वजह से हम अपनी इमेज या पिक्चर को क्लियर नहीं देख पाते हैं। Third question, difference between the diffusion and irregular reflection. तो ये भी बहुत क्लियर दिया गया है बेटा आपकी वर्कशीट में, यहाँ से लेके यहाँ तक हो जाएगा। When all the parallel ray fall on the smooth surface reflected back parallel to each other is known as regular reflection. ठीक है, अ, इसके बाद में यहाँ से यहाँ तक आ जाएगा, ये अभी हम कर ही चुके हैं। तो फर्स्ट आप लिख दीजिएगा रेगुलर रिफ्लेक्शन, फिर आप लिख दीजिएगा इरेगुलर या डिफ्यूजन रिफ्लेक्शन। अब हम करते हैं question number 4, what are luminous object, give two example. तो यहाँ पे दिया गया है the object which emit their own light are known as luminous object. इसके एग्जाम्पल क्या हो जाएंगे, sun, fire flame of a candle and electric lamp. तो ये इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे। देखो फर्स्ट आपको यहाँ से लिखना है, इसकी अपनी डेफिनेशन लिख दी, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे एग्जाम्पल दिया गया है sun, fire flame of a candle and a electric lamp, ये इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे। नेक्स्ट देखिए, name two surface which regular reflection will take place. ऐसे आपको एग्जाम्पल देने हैं, सरफेस बताने हैं जो रेगुलर रिफ्लेक्शन देते हैं। रेगुलर रिफ्लेक्शन का मतलब है जो क्या कर रहे हैं आपको, जिसकी पिक्चर क्या हो एकदम क्लियर हो। तो फर्स्ट आ जाएगा न्यू स्टील प्लेट, मिरर, ये इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे। तो फिफ्थ क्वेश्चन का आंसर आपका ये हो जाएगा। न्यू प्लेट लिख दीजिए एंड मिरर लिख दीजिए। तो बेटा आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.